हेलो स्टूडेंट्स, जय हिंद। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम 2019 के फर्स्ट और सेकंड पेपर के क्वेश्चन करेंगे जो थ्री डी ज्योमेट्री में से हमारे NDA के पेपर में पूछे गए हैं। और पांच क्वेश्चन ही 2019 के फर्स्ट पेपर में हैं और पांच क्वेश्चन ही आपके पास 2019 के सेकंड पेपर में रहेंगे। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन आपके सामने है। ट्रायंगल के तीनों वर्टेक्स आपको दे रखे हैं और आपको सेंट्रोइड के कोऑर्डिनेट बताने हैं। तो सीधा सीधा हमारे पास एक नकली सा फॉर्मूला होता है, X one plus X two plus X three by three, ऐसा ही वाई के लिए होता है, ऐसा ही जेड के लिए होता है। तो सेंट्रोइड के कोऑर्डिनेट होंगे टू प्लस फाइव सेवन हो गया और सेवन में टू ऐड कर देंगे नाइन हो जाएगा और नाइन में थ्री का डिवाइड करेंगे तो एक्स कोऑर्डिनेट आएगा मेरा थ्री आएगा। ये ऑप्शन गलत हो गया, ये ऑप्शन गलत हो गया। वाई कोऑर्डिनेट की बात करेंगे तो वाई कोऑर्डिनेट सबसे पहले मेरे पास माइनस का थ्री, फिर फिर माइनस का थ्री और उसके बाद फिर माइनस थ्री है, और इसको जब थ्री से डिवाइड करेंगे तो माइनस थ्री आएगा। तो वाई कोऑर्डिनेट मेरे पास माइनस थ्री होना चाहिए। सी ऑप्शन भी गलत हो जाएगा, मेरा आंसर आ जाएगा बी ऑप्शन। तो सीधा सीधा सेंट्रोइड के फॉर्मूले पर बेस्ड एक क्वेश्चन था और ये पहला क्वेश्चन बिल्कुल आसान क्वेश्चन। दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या बोलता है, जेड एक्सिस के डायरेक्शन रेशियो क्या होते हैं, डायरेक्शन कोसाइन क्या होते हैं, जीरो जीरो वन, क्योंकि जेड एक्सिस का एक्स एक्सिस साथ एंगल बनता है 90 डिग्री, जेड एक्सिस का वाई एक्सिस साथ एंगल बनता है 90 डिग्री और जेड एक्सिस का खुद के साथ एंगल बनता है जीरो डिग्री। तो जेड एक्सिस के जो डायरेक्शन कोसाइन होते हैं वो जीरो कॉमा जीरो कॉमा वन होते हैं। ये भी सीधे देखते होने वाला क्वेश्चन था। अब चलते हैं तीसरे क्वेश्चन की ओर। तीसरे क्वेश्चन में बोला गया है कि ये दोनों प्लेन्स जो हैं आपस में पैरेलल है और इन दोनों पैरेलल प्लेन्स के बीच की डिस्टेंस बतानी है। तो अगर कभी भी दो पैरेलल प्लेन्स के बीच की डिस्टेंस बतानी होती है तो इतने इतने को हम सबसे पहले सेम करते हैं। तो सबसे पहली इक्वेशन को दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये आ जाएगा eight x minus four y plus eight y plus eighteen equal to zero. ये पहली इक्वेशन होगी। दूसरी इक्वेशन सेम रख लेते हैं अपने, eight x minus four y plus eight z, यहाँ पर एट के साथ जेड आना था, जेड आएगा यहाँ पे, plus twenty one equal to zero. और दो पैरेलल प्लेन्स के बीच की जो डिस्टेंस होती है वो होती है D one minus D two, दोनों कांस्टेंट का difference, upon a square plus b square plus c square. तो ये बनेगा इक्कीस में से अठारह को माइनस करेंगे तो ऊपर तीन आएगा, नीचे आएगा रूट में ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर, चौंसठ प्लस सोलह प्लस चौंसठ, और ये मेरे पास आ जाएगा चौंसठ और चौंसठ एक सौ अट्ठाईस और सोलह वन फोर्टी फोर का रूट बारह, वन बाय फोर हमारे पास इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा। ए ऑप्शन अपने पास आंसर है। दो पैरेलल प्लेन्स के बीच की डिस्टेंस निकालने का सीधा सीधा फॉर्मूला लगाएंगे और हमारे पास आंसर आ जाएगा। तीसरे क्वेश्चन के बाद मैं चौथे क्वेश्चन की ओर चलता हूं। चौथा क्वेश्चन क्या कह रहा है, the equation of plane passing through the intersection of plane this and this and the point this. दो प्लेन्स के कभी भी इंटरसेक्शन से पास करने वाले प्लेन की बात करें तो हम फैमिली ऑफ प्लेन्स की ओर जाएंगे और फैमिली ऑफ प्लेन की इक्वेशन होती है P one plus lambda into में P two equal to zero. P one जहां पर पहले, पहले प्लेन की इक्वेशन होती है, पी टू दूसरे प्लेन की इक्वेशन होती है। तो पी वन की जगह पर मैं रखूंगा two x plus y plus two z minus nine plus lambda into P two की जगह रखूंगा four x minus five y minus four z minus one equal to zero. ये मेरे पास इन दोनों प्लेन्स की फैमिली में से गुजरने वाला कोई भी प्लेन हो गया, लेकिन मुझे उस प्लेन की इक्वेशन चाहिए जो थ्री कॉमा टू कॉमा वन से पास करे। तो इस पूरी इक्वेशन के अंदर x की जगह थ्री रख दो, y की जगह टू रख दो और z की जगह वन रख दो। तो three into two six plus two plus two minus nine plus lambda into twelve minus ten two, two minus four, ये हो जाएगा ट्वेल्व माइनस टेन माइनस का फोर माइनस का वन इक्वल टू जीरो। तो ये हो जाएगा दस में से नौ गया एक प्लस लैम्डा इंटू बारह में से दस गया दो, दो में से पाँच गया माइनस तीन। और यहाँ से आप देख सकते हैं कि लैम्डा की वैल्यू जो आ रही है वो वन बाय थ्री आ रही है। ये लैम्डा की वैल्यू वन बाय थ्री आप उठाकर यहाँ पुट कर दें, तो जब इस लैम्डा की जगह यहाँ वन बाय थ्री रखूंगा तो थ्री एलसीएम आके ये हो जाएगा six x plus four x, ये हो जाएगा ten x, three y minus five y minus का two y, three into two six z, six z minus four z plus का टू जेड हो जाएगा। कांस्टेंट की बात करें तो माइनस का ट्वेंटी सेवन और माइनस का वन, माइनस का ट्वेंटी एट इक्वल टू जीरो हो जाएगा। तो ये आ जाएगा टेन एक्स सभी में है, माइनस का टू वाई ये गलत हो गया, टू जेड प्लस का चाहिए, ये दोनों भी गलत हो गए। ए ऑप्शन जो है वो हमारे पास इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा, ten x minus two y plus two z equal to twenty eight. इसके बाद अपने चलते हैं दो हज़ार उन्नीस के, दो हज़ार उन्नीस के फर्स्ट पेपर की लास्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। स्फीयर की रेडियस पूछी गई है, बिल्कुल नकली सा क्वेश्चन रहेगा। तो सबसे पहले सेंटर के कोऑर्डिनेट निकाल लेते हैं। एक्स के कोएफिशिएंट का आधा करके साइन चेंज, वाई के कोएफिशिएंट का आधा करके साइन चेंज, जेड के कोएफिशिएंट का आधा करके साइन चेंज। फिर रेडियस जो होती है अंडर रूट के अंदर, इन तीनों का तो स्क्वायर करके ऐड करना है हमें, नौ प्लस सोलह प्लस पच्चीस। फिर जो कांस्टेंट होता है उसको अपने माइनस करते हैं, माइनस वन, तो रूट फोर्टी नाइन मतलब सेवन हमारे पास स्फीयर की रेडियस आ जाएगी। तो मैंने रेडियस निकालने के लिए अंडर रूट के अंदर u square plus v square plus w square minus c formula लगाया है। अंडर रूट के अंदर u square plus v square plus w square minus constant, ये स्फीयर की रेडियस निकालने का फॉर्मूला लगाया है। और ये था मेरे पास 2019 के फर्स्ट पेपर का लास्ट क्वेश्चन। चलते हैं इसके बाद 2019 के सेकंड पेपर की ओर। 2019 के सेकंड पेपर का पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखते हैं। A straight line passing through the point this makes an angle 60 degree with the positive direction of z axis. Gamma की वैल्यू आपको 60 डिग्री दे रखी है। And cosine of angles made by it with the positive direction of y axis, मतलब कोस बीटा की बात कर रहा है, एंड एक्स एक्सिस मतलब कोस गामा की बात कर रहा है, कोस अल्फा की बात कर रहा है। इन दोनों का जो रेशो है क्वेश्चन वाले ने रूट थ्री रेशो वन दिया है। What is the acute angle between two possible position, दोनों पॉसिबल पोजीशंस के बीच में एक्यूट एंगल पूछा है। तो मैंने अगर रेशो ये दिया है तो कोस अल्फा को मैंने के मान लिया, तो कोस बीटा जो है वो root three times of k हो जाएगा, और कोस गामा की वैल्यू आपके सामने ही है, गामा की वैल्यू 60 डिग्री दे रखी है और कोस सिक्सटी वन बाय टू होता है। और हम जानते हैं cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma one होता है। Cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma जो है वो वन होता है। तो ये बनेगा k square plus three k square plus one by four equal to one. तो four k square equal to three by four आ जाएगा। तो यहाँ से k square equal to three by sixteen आ जाएगा और के की वैल्यू जो आएगी वो plus minus under root three by four आ जाएगी। मतलब एक बार के को मुझे root three by four plus का लेना है और एक बार के को मुझे root three by four minus का लेना है। अगर के को root three by four plus का लेता हूं तो पहले पहली लाइन के डायरेक्शन रेशो आएंगे रूट थ्री बाय फोर। अब इसको चाहे डायरेक्शन रेशो बोल दो, डायरेक्शन कोसाइन बोल दो, कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि सभी डायरेक्शन कोसाइन जो होते हैं वो डायरेक्शन रेशो ही होते हैं। तो रूट थ्री बाय फोर, यहाँ भी रूट थ्री बाय फोर रखेंगे तो थ्री बाय फोर आएगा और वन बाय टू। ये तो तब आए हैं डायरेक्शन रेशो जब के की जगह मैंने प्लस का रूट थ्री बाय फोर रखा है। अब के की जगह मैं माइनस का रूट थ्री बाय फोर रखूंगा तो माइनस का रूट थ्री बाय फोर माइनस का three by four one by two. ये मेरे पास दूसरी के डायरेक्शन रेशो आ गए या फिर बोल दो डायरेक्शन कोसाइन आ गई। ठीक बात है।
दोनों लाइनों के बीच में एंगल क्या होता है, कोस थीटा बराबर ए वन इंटू में ए टू, ये आएगा माइनस का तीन बटा में सोलह, B one into B two minus का नौ बटा सोलह, सी वन सी टू एक बटा चार, कुछ ऐसा आ गया इसका मोड। सोलह जब एलसीएम लाऊंगा तो ये बनेगा माइनस का बारह और प्लस का चार, माइनस का आठ अपॉन सोलह का मोड, ये आ जाएगा वन बाय टू। और कोस की वैल्यू वन बाय टू कब होती है, सिक्सटी डिग्री पे, तो दोनों लाइनों के बीच में एंगल जो है वो सिक्सटी डिग्री है। अब इस फॉर्मूले के अंदर अपॉन में भी होता है हमारे पास रूट ए वन का स्क्वायर, बी वन का स्क्वायर वगैरह वगैरह, लेकिन आप देखोगे इन तीनों का स्क्वायर करके ऐड कर लो वन आएगा, इन तीनों का स्क्वायर करके ऐड कर लो वन आएगा, क्योंकि ऑलरेडी आपके पास ये डायरेक्शन कोसाइन है और डायरेक्शन कोसाइन के स्क्वायर का सम वन होता है, इसलिए मैंने अपॉन में नहीं लिखा था। और यहाँ से थीटा की वैल्यू आपके पास <coughs> सिक्सटी डिग्री आ जाएगी। तो ये था पहला क्वेश्चन दो हज़ार उन्नीस के सेकंड पेपर का, थोड़ा सा लेंथी जरूर था आपका ये क्वेश्चन जो है दो ढाई तीन मिनट खा सकता है। तो उम्मीद है अगले क्वेश्चन जो है कम कैलकुलेशन वाले आएंगे। दूसरा क्वेश्चन कुछ इस तरीके से, a point on the line has a coordinate, ये ठीक है, कोई लाइन है उसके कुछ इस तरीके से कोऑर्डिनेट आपको दे रखे हैं, उस लाइन के डायरेक्शन कोसाइन पूछे हैं क्या होंगे। एक्स कोऑर्डिनेट आपको दिया है p plus one, Y coordinate आपको दिया है p minus three, Z coordinate आपको दिया है रूट टू पी। तो पहली इक्वेशन से p की वैल्यू जो आ रही है, पहली इक्वेशन से जो p की वैल्यू आ रही है x माइनस वन आ रही है। दूसरी इक्वेशन से p की वैल्यू जो आ रही है वो y प्लस थ्री आ रही है। तीसरी इक्वेशन से जो p की वैल्यू आ रही है वो z बाई रूट टू आ रही है। इसके अपॉन में भी वन है, इसके अपॉन में भी वन है। तो ये p आपके पास कोई कांस्टेंट है, तो यहाँ से आप क्लियरली देख सकते हो कि आपके पास लाइन की इक्वेशन बनकर तैयार हो गई है। तो one comma one comma root two इस लाइन के डायरेक्शन रेशियो हो गए। मुझे डायरेक्शन कोसाइन पूछे तो इन सभी को टू का इसका square two plus one plus one root four, सभी को टू से डिवाइड कर दो, आपके पास डायरेक्शन कोसाइन आ जाएंगे और आपका आंसर जो आएगा वो आएगा इसका one by two one by two one by root two. ये ऑप्शन आपके पास आंसर रहेगा। तो डायरेक्शन रेशो थे आपके पास, वहां से आपने डायरेक्शन कोसाइन निकाल लिया। दूसरे क्वेश्चन के बाद मैं तीसरे क्वेश्चन की ओर चल रहा हूं। तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, कहता है ऐसा कौन सा पॉइंट है जो लाइन के ऊपर है, जो लाइन को सेटिस्फाई करेगा वही इस लाइन के ऊपर होगा। एक्स को तीन रखा तो ये आएगा two by one two, five रखा तो ये भी two by two one, four रखा तो ये सेटिस्फाई नहीं किया, ये वन नहीं आया, पहला गलत। टू रखा तो वन आ गया, फाइव रखा तो वन आ गया, फाइव रखा तो वन आ गया। बी पॉइंट जो है वो लाइन को सेटिस्फाई कर रहा है, इस इसका मतलब ये जो बी पॉइंट है वो इस लाइन के ऊपर है। ये बिल्कुल नकली सा क्वेश्चन था, सीधा सीधा वैल्यू पुट करनी थी, पॉइंट पुट करके चेक करना था। तीसरे क्वेश्चन के बाद मैं चौथे क्वेश्चन की ओर चलता हूँ। चौथा क्वेश्चन क्या कह रहा है, if the line lies on the plane then what is the value of k। कहता है अगर ये लाइन जो है वो इस प्लेन के ऊपर लाई करती है तो के की वैल्यू बताओ। अगर ये पूरी की पूरी लाइन इस प्लेन के ऊपर लाई करती है तो लाइन जिस पॉइंट से गुजर रही है वो पॉइंट भी तो प्लेन के ऊपर ही लाई करेगा। मतलब लाइन गुजर रही है चार कोमा दो कोमा के से, और अगर पूरी की पूरी लाइन इस प्लेन के ऊपर है तो ये पॉइंट भी तो इस प्लेन के ऊपर होगा। तो ये पॉइंट उठाकर डायरेक्ट प्लेन की इक्वेशन के अंदर पुट कर दो, तो ये आ जाएगा x की जगह फोर पुट किया तो एट आ गया, माइनस y की जगह टू रखा तो ये भी एट आ गया, z की जगह k रखना है और इक्वल टू में सेवन है, और यहाँ से आपके पास k की वैल्यू जो है सेवन आ रही है। ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन था, सीधा सीधा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर चार के बाद लास्ट में क्वेश्चन नंबर पांच की ओर चलता हूं जो कि लास्ट क्वेश्चन है। कहता है if point if the points lie on a straight line, तीनों के तीनों पॉइंट जो एक ही लाइन के ऊपर लाई करते हैं तो एक्स और वाई की वैल्यू बताओ क्या होगी। तो सबसे पहले इन दो पॉइंट से गुजरने वाली मैं लाइन की इक्वेशन निकाल लेता हूँ। X minus x one, y minus y one, z minus z one upon direction ratio x two minus x one, चार में से दो गया दो, y two minus y one, दो में से जीरो गया दो, z two minus z one, ये आ जाएगा चार। अब ये जो पॉइंट है, जो पॉइंट एक्स और वाई की हमने वैल्यू निकालनी, ये पॉइंट भी इसी लाइन के ऊपर है, तो एक्स वाई जेड की जगह ये तीनों पॉइंट पुट कर दो। तो जेड की जगह मैं माइनस तीन पुट कर दूंगा और जेड की जगह जब माइनस तीन रखूंगा तो x minus two by two equal to y by two, minus three plus one minus two, और माइनस टू में फोर का डिवाइड किया तो माइनस का वन बाय टू आ गया। इतने इतने को सोल्व कर लेंगे तो y की वैल्यू माइनस वन आ जाएगी और y की वैल्यू माइनस वन वाला सिर्फ एक ही ऑप्शन है, और जब इसको इसके साथ सोल्व कर लेंगे तो x की वैल्यू वन आ जाएगी। ये था 2019 के सेकंड पेपर का पांचवा क्वेश्चन। तो सिर्फ पहला क्वेश्चन ही था 2019 के सेकंड पेपर में जो थोड़ा सा लेंथी था, बाकी सभी क्वेश्चन जो बिल्कुल आसान थे। तो उम्मीद है आपको सभी क्वेश्चन समझ आए होंगे। थैंक यू सभी को, जय हिंद।